तो दोस्तों आज की इस video में बात करेंगे hardware and networking versus CCNA। कुछ लोग hardware and networking कर लेते हैं और कुछ लोग CCNA कर लेते हैं, तो उसमें मेनली डिफरेंस क्या है और आपको जो जॉब मिलती है वो किस प्रोफाइल बेस मिलती है, तो उसी के बारे में discuss करेंगे और थोड़ा सा इसमें सैलरी का स्ट्रक्चर भी आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों मैं बात कर लेता हूं पहले hardware and networking. देखो hardware and networking समझ में आ रहा है कि the collection of hardware and networking. तो होता क्या है कि इसमें आपको hardware भी देखना है और networking का भी पार्ट देखना है। तो इससे आप समझ गए होंगे कि hardware and networking में बेसिकली होता क्या है। अब मैं बात करूं इसके job profile के बारे में, तो जो दोस्तों सपोर्ट की प्रोफाइल होती है, चाहे वो टेक्निकल सपोर्ट हो, चाहे वो डेस्कटॉप सपोर्ट हो, चाहे IT support हो, और चाहे वो सर्विस डेस्क हो या टेक्निकल हेल्प डेस्क एग्जीक्यूटिव हो, तो मेनली ये वो कैंडिडेट होते हैं जो hardware and networking का डिप्लोमा करते हैं या hardware and networking के किसी इंस्टीट्यूट से, वहाँ से कोचिंग सेंटर से करने के बाद उस प्रोफाइल पे वो ज्वाइन करते हैं। अब कई बार क्या होता है कि अगर आपने hardware and networking किया है तो आपके चांसेस होते हैं कि आपको डायरेक्ट networking की भी प्रोफाइल मिल जाएगी, आप networking में भी जा सकते हो। तो बेसिकली ये इनका होता है वर्क स्ट्रक्चर। अभी मैं बात करूं जैसे कि आप सपोज IT support में जॉब कर रहे हैं, तो होता क्या कि अगर सिस्टम में हार्ड डिस्क खराब है तो आपको रिप्लेस करनी पड़ेगी, रैम खराब है तो आपको रिप्लेस करनी पड़ेगी, मतलब hardware ट्रबल शूटिंग आपको करनी पड़ेगी। और बेसिक जो networking होता है, जैसे किसी का इंटरनेट नहीं चल रहा है या कई बार स्विच से केबल प्रॉपर कनेक्ट नहीं होती है तो वहाँ भी आपको देखना पड़ता है, या हो सकता है कि जिस पोर्ट से वो लैन केबल आ रही है, जिस पोर्ट से वो सिस्टम कनेक्टेड है, वहाँ पे भी आपको चेक करना पड़ता है, उस ट्रबल शूटिंग करनी पड़ती है। मतलब कॉम्बिनेशन होता है दोनों का, hardware and networking का, जो कि एक सपोर्ट की प्रोफाइल होती है। यहाँ पे मैं बात करता हूँ CCNA की। तो CCNA basically होता क्या है कि ये एक सर्टिफिकेशन कोर्स भी होता है। अगर आप सर्टिफिकेट नहीं भी कर रहे हो तब भी आप इंस्टीट्यूट से लोकली ज्वाइन करके आप जॉब कर सकते हो। तो इसमें जो job profile का स्ट्रक्चर होता है दोस्तों, वो होता है कोर networking की प्रोफाइल। जब भी आप CCNA करते हो तो आपको कोर networking की प्रोफाइल मिलती है, या जैसे कि आप डायरेक्ट नेटवर्क पे काम करोगे, आईपी एड्रेस पे काम करोगे, सबनेट मास्क पे काम करोगे। तो जब ये आप CCNA करते हो तो इसके अंदर आप प्रॉपर कोर प्रोफाइल में जाते हो, उसके बाद आप CCNA करते हो, फिर ccnp करते हो, फिर सीसीआई करते हो, तो मतलब इसके सर्टिफिकेट आगे बढ़ते रहते हैं। तो कोई नेटवर्क सिक्योरिटी में चला जाता है, कोई नेटवर्क एडमिन में चला जाता है, तो ये आप एक कोर प्रोफाइल में आ जाते हो। लेकिन वहीं अगर मैं बात करूं तो जो CCNA के कैंडिडेट होते हैं उनको hardware की नॉलेज बहुत कम होती है या फिर ना के बराबर होती है अगर वो networking में जॉब कर रहे हैं तो। तो उनके लिए क्या होता है कि आपके लिए एक कोर प्रोफाइल मिलती है, ये बेनिफिट होता है। अगर आप वही CCNA करके सपोर्ट की जॉब में जाना चाहोगे तो थोड़ा सा आपके लिए डिफिकल्ट होता है, जबकि वहीं hardware networking का बंदा CCNA की प्रोफाइल में इजीली इंटर कर सकता है, इजीली जा सकता है उस प्रोफाइल में। बट अगर मैं यहीं पे बात करूं बेस्ट प्रोफाइल की, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको CCNA में जॉब मिल रही है, CCNA के थ्रू आपको जॉब मिल रही है, तो आपके लिए वो बेस्ट प्रोफाइल होती है। और मैं बात करूं अगर सैलरी वाइज, तो डेफिनेटली सी बात है, जब आप किसी कोर प्रोफाइल में काम करते हो तो आपकी सैलरी अच्छी होती है in compare to hardware and networking. अगर मैं बात करूं यहाँ पे CCNA और hardware networking की, तो आपको CCNA में कुछ बेटर सैलरी मिल जाएगी। और आपका जो फ्यूचर career growth है, मैं इन दो, इन दोनों प्रोफाइल की बात कर रहा हूँ, जो फ्यूचर career growth है ना, तो कहीं ना कहीं CCNA का टॉप पे चला जाता है, उससे कहीं ना कहीं वो बेटर होता है। बाकी ये hardware networking question answers के लिए मैंने नीचे एक लिंक दिया है, मेरा रिज्यूमे भी है उस लिंक पे, आप चाहो तो वहाँ से उसको चेकआउट कर सकते हो। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.